हे अवरिवन वेलकम बेक तो माई चानल और मेरे चानल का नाम है वर्षा ब्यूटी केर दूबर करती हूं आप सब अच्छे होंगे दोस्तों आज मैं आप से शेयर करने जा रही हूं मिष्टी का स्किन केर रूटीन आज की जो वीडियो है एक रिक्वेस्ट वीडियो है इस अच्छे होते हैं बड़ों की स्किन के लिए और बच्चों के लिए इनका कभी कोई साइट इफेक्ट नहीं होता है तो आज की जो वीडियो है इसमें मैं आपको कुछ ऐसे नेच्रल इंग्रीडेंट बताने जा रहे हैं जो आपके बच्चों के लिए बहुत ही ज्यादा बैनिफिशल होंगे और उनकी स्किन को भी कोई हम नहीं पहुचेगा तो मिश्टी की स्किन पर भी मैं हमेशा नैश्रल इंग्रीडिंट का इस्तमाल करते हूं यानि की डियाइवाए फेस मास्क या फेस पैक या मॉश्यर इसकी स्किन पर बाजार से बना हुआ मॉश्यर अपलाई नहीं करती हूं मैं वलकि घर का ही बॉश्यर उसके बोड़ी पर लगाती हूं उसके फेस पर एपलाई करती हूं बॉडी लोशन की इस रेमिडी को मैं अपने चैनल पर पहले शेयर कर चुकी हूं प्लीज मेरी जाले चाहिए एक चमच बेसन ले लीजिए यह देखिए उसके बाद आप इसमें एक पिंच हल्दी डाल दीजे उसके बाद में इसमें एड़ करने जारी हूं यह एलमिनेसिस का ओरेंज पील पाउडर यह 100% प्योर और नेच्रल है और आपके पास जिस भी ब्रैंड का हो अधर आपके पास नहीं अवेलेवल हैं तो आप इसे स्किप बी कर सकते हैं यह बिल्कुल ऑप्शनल है मैंने इसे पहले भी बिष्टी को इस्तवाल किया है और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं हुआ आफ तर और मैंने पहले घर का बनाऊवा भी पील पाउडर इस् तो यह देखें मैं थोड़ा सा इसमें आपने औरेंज पील पाउडर मिला दीजिए जस्ट थोड़ा सा और इसके बाद मैं ले रही हूँ इसमें हनी मैं आप डाबर हनी यूज़ कर रही हूँ आप चाहें तो किसी ब्रैंड का यूज़ कर सकते हैं जो भी आपके पास एव आप चाहें तो इसमें मलाई भी आड़ कर सकते हैं जैसा कि विंटर अभी चल रहे हैं तो आप मलाई भी आड़ कर सकते हैं और वैसे आप इसमें दूद आड़ कर दिया है अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर आप इस पैक को समर्ज में लगा रहे हैं तो आप दूद की जगा इसमें दही भी आड़ कर सकते हैं बिल्कुल ओप्चनल है क्योंकि अभी विंटर चल रही है तो मैंने इसमें दूद आड़ किया है आप मलाई भी एड़ कर सकते हैं आप शाहे तो और समर्ज में तो यहां पर मैं मिश्री का फेस वाश कर चुकी हूं और अब मैं इस पेक को इसके फेस पर इपलाई कर रही हूं और इस पेक को गाईज आपने 5-10 मिनट तकना है बस जब तकि ड्राइ हो जाए और पूरी तरह ड्राइ मत होने दीजिए खलका ड्राइ हो जाए इसके बाद अ आफ आउज और आि आप शाहें तो लाइज इस फेस पैक को बच्चो की पुरी बॉडी पर भी एपलाई कर सकते हैं और गाइस ये फेस पैक विंटर से बसे बेस फेस पैक है बच्चो की स्किन के लिए बहुत ही अच्छा है आप इसे वीक में दो जी तीन बार भी लगा सक जैसे भी आपके पास टाइव हो उसके एकोडिंग ली आप यूज कर सकते हैं इसे और जैसे कि मैंने इसमें शेहद एड़ किया है तो शेहद बच्चों की स्कीन को नरिश्मेंट देता है और दूद में इसमें एड़ किया दूद में लेक्टिके सीड होता है जो कि बच्चो को लगा दिया है अब मैं इसे तोड़ा सा ड्राइ होने दूगी उसके बाद मैं इसको बशाश कर दूगी और अभी मैं तोड़े दिल में मिश्टि को नहलाना भी है तो यहां पर मैं मिश्टि का फेस बशाश करने जा रही हूं और अपने बच्चों की शकिन पर तो वह भ तो आप वह भी उसकर सकते हैं वैसे मैं आपको दो इसी ओप्शन बता रहे हूं यहां पर एक है आयूर क्रीम और एक है निविया लाइट मोश्राइजर उसको भी आप इस्तमाल कर सकते हैं बच्चों की स्कीन पर लगाने के लिए बहुत ही अश्य मोश्राइजर है दोनों बहुत ही बेस्ट है और दोनों का ही रिवी मेरे अपने चनल पर शेयर किया हुआ तो आप देख सकते हैं थोड़ा सही से रफ करते हुए उसारी है थाकि कि जो भी टैनिंग में रहा होगी वो भी रिमूब हो जाएगी तो यह देखिए मैंने मिश्टी का फेज वाश कर दि तो अभी से इसली लगाते हैं और आप भी मैं इसके बालों में मसाज करूंगी अच्छे से और इसकी हेर के रूटीन में पहले भी अपने चैनल पर शेयर किया है तो आप एक बर मेरी वीडियो की प्लेलिस को जरूर चेक कर लीज़ेगा आपको बिल जाएगी और अभी मैं और किस्टे बालों में चब करोंगी उसके बाद इसको नहलाओंगी थोड़ी दिर मार्स अभी में चाहती है और मेरे यहां पर एक डिया वाई लोशन त्यार किया वह वही दो नो बच्चो को लगाता हूं आर्मान को भी वही लगाती हूं और मिश्टी लगाती हूं उस ल तो इस लोशन को कोई भी लगा सकते हैं बच्चे भी लगा सकते हैं वह लोशन भाज ही जादी में अपने चैनल में नुद्त अन्म पर ऋरेढ़ के ऊद्धा स्करमार, या फिरें आपके लिंक देंगे weez से हरे च्छेवूर चे़क लिशेगा तो चलिए भी मैं इसको वो बोला बोडी लोशन लगा देती हूँ और इसे मैंने बनाया है ग्लिसरीन और रोस वोटर और दीबू की हल्प से तो चलिए देख लगा है सबाइस यह है वो DIY लोशन आप सोचेंगे कि मैंने इस बोटल में क्यों रखा हुआ है तो मेरे पास एक यह बोटल खाली थी मेरा इसमें एक्चली सीरूम था तो यह बोटल खाली थी मैंने इस अच्छे से वॉश करके रखा हुआ है इसमें मेरे अपना DIY लोशन भर कर रख लिया था तो काफी अच्छी बोटल है तो बहुत ही अच्छा लोशन है इससे में फेस पर लगा दूगी बहुत ही थोड़ा लगता है इससे बच्चों की गाल भी नहीं पड़ते हैं जैसा की विंटर्स में एक्सर हो जाती है यही प्रोब्लम और बहुत जल्दी एब्जॉर्म हो जाता है यह तो यह देखिए तो फ्रेंड्स यह थी मेरी आज की वीडियो आशागरती हैं आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई हो और पसंद आए तो प्लीस गाई इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूले कमेंट करके जरू बता झाल